हे गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का नई रेसिपी में। आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं सूजी की मिठाई, मतलब सूजी से peda बनाएंगे हम। बहुत इजी तरीका है और घर में आसानी से बन भी जाता है। और बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि सूजी से बनने वाली मिठाइयाँ बताइए, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और हाँ, वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है Soni kitchens में। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है उसको जरूर दबा लें, ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली वीडियोस हैं वो आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सूजी से मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले हमें सूजी चाहिए। तो मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा तो नहीं, सिर्फ आधा कप सूजी से बनाने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा मिठाई आधा कप सूजी में बन जाएगी। आधा कप मैंने सूजी लिया है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो एक बार आप क्या करें, मिक्सी में डाल के थोड़ा सा चला लें ताकि ये जो सूजी है वो बारीक हो जाए। बारीक है तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तब तो आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने एक कढ़ाई लिया है और एक कढ़ाई में मैंने घी डाला है। सबसे पहले मैंने आधा कप इसमें घी डाला है। घी बस आधा कप ही डालेंगे और ज़्यादा इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। जितना आपके पास सूजी है उतना ही आपने घी डालना है। तो सूजी मेरे पास 100 ग्राम है तो 100 ग्राम ही मैंने घी डाला है। और उसके बाद दोनों को अच्छे तरीके से डाल के लो फ्लेम पे, गैस को लो फ्लेम पे रखना है और लो फ्लेम पे हमें इसको भूनना है जब तक ये बिल्कुल अच्छे से ब्राउन ना हो जाए। बहुत ज़्यादा ब्राउन या डार्क हमें नहीं करना है, मतलब लाइट ब्राउन ना हो जाए जब तक कि इसका बिल्कुल कच्चा टेस्ट जो है वो बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए। ये देखिए इस तरीके से। तो इतना जब भून जाए तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है, भुन चुका है, सूजी बिल्कुल भी कच्ची नहीं है। तो इस टाइम पे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें फ्लेवर ऐड करने के लिए हम ऐड करेंगे कोकोनट, डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर जो मार्केट में मिलता है ना, वो वाला। आप चाहो तो जो फ्रेश नारियल होता है उसको आप कद्दूकस करके भी यूज़ कर सकते हो। अब बस आप उसका ऊपर का जो काला छिलका होता है ना वो हटा देना। तो इसी में साथ में ही हमें इसको भूनना है, लेकिन जब सूजी भून जाए तब आपने इसको डालना है, क्योंकि कोकोनट को बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं होती है। तो इसीलिए मैंने बिल्कुल सूजी को भूनने के बाद इसको थोड़ा सा डाला है। अब ये बिल्कुल हलवे जैसा टेस्ट ना आए, इसके लिए हम क्या करेंगे, एक चौथाई कप या फिर तीन बड़े चम्मच हम इसमें डालेंगे milk powder. Milk powder भी यूज़ कर सकते हो आप, या फिर आपके पास मावा यानी कि खोया है अगर आपके पास तो वो भी आप इसके अंदर डाल सकते हो। लेकिन मावा नहीं है तो आप Milk powder डालें। तो Milk powder भी अगर आपके पास नहीं है तो इसको स्किप कर सकते हैं। और उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे चीनी डाल रहा हूँ। चीनी मैंने एक चौथाई कप से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है, मतलब ये वन थर्ड कप है और वो भी थोड़ा सा खाली था। ग्राम में अगर आपको बताऊँ तो ग्राम में ये फिफ्टी ग्राम के करीब है। तो 50 ग्राम मैंने चीनी डाला है इसमें। और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा इलायची का पाउडर, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे है, आप इतना ध्यान रखना। उसके बाद हमें एक कप इसमें दूध डाल देना है। जब सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए तब लास्ट में दूध डालना है। तो मैंने यहाँ पे लास्ट में दूध डाल दिया है। अब इसमें अगर कोई लम्स, गुठलियाँ वगैरह कुछ भी दिखाई दे रही है तो इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ये सब अपने आप ही मिक्स हो जाएगा। बस आप इसे मिक्स करते जाइए और थोड़ी देर तक पकाते जाइए। अच्छा, एक से दो मिनट जैसे ही आप इसको पकाएंगे तो जो कढ़ाई है वो बिल्कुल छोड़ना स्टार्ट हो जाएगा। बिल्कुल एक डो की तरह ये बनने लग जाएगा। देखिए डो की तरह बन रहा है ना, तो ये जब बिल्कुल अच्छे से इस तरह से डो की तरह बनने लग जाए तब इसका मतलब है ये बिल्कुल रेडी है। और इसको कोई चेक करने की ज़रूरत नहीं है कि ये टाइट है, सॉफ्ट है या कैसा है। बस आपने गैस बंद कर देना जब इतना डो बन जाए, बिल्कुल इतना टाइट हो जाए तब, क्योंकि हमें इसकी बर्फ़ी नहीं बनानी, जो हमें चेक करने की इसीलिए ज़रूरत नहीं है। हमें इसको पेड़े की शेप में देना है, तो हमें इसको ठंडा करने के बाद बनाना है। तो ये देखिए ठंडा हो चुका है, मैंने गैस बंद करके थोड़ी देर के लिए ऐसे नॉर्मल टेम्परेचर पर रख दिया था, तो अब ये बिल्कुल ठंडा है। अब इसको हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, मैश कर लेंगे, या फिर अपने हाथों से बिल्कुल एक डो की तरह इसे हम रेडी कर लेंगे। इसमें अगर ज़रूरत लगे ऊपर से उबला हुआ दूध थोड़ा बहुत आप डाल सकते हो। अगर तो बहुत ज़्यादा टाइट है तो इसमें क्रैकिंग बहुत ज़्यादा होंगी, तो इसीलिए आप थोड़ा बहुत दूध डाल सकते हो। उसके बाद इस टाइप का कोई peda मेकर वगैरह, peda प्रेस या फिर जो भी आपके पास है, peda बनाने के लिए कोई भी सांचा नहीं है तो आप इसको गोल गोल बना सकते हो, डायरेक्टली बॉल की तरह, लड्डू की तरह बना सकते हो, या फिर इसको जो भी शेप आप देना चाहो दे सकते हो। मेरे पास ये गोल सा कटर टाइप का है, इसको मैं इसके अंदर डाल के क्या करूँगा, देखिए इसको ऐसे थोड़ा सा प्रेस करूँगा, इसके ऊपर जो आधा कटा हुआ बादाम होता है ना, वो मैं इसके ऊपर ऐसे लगाऊंगा, ये देखिए इस तरह से, और इसे मैं ऐसे प्रेस कर दूंगा तो ये बिल्कुल एक पेड़े का जो शेप है वो बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल सूजी से बना है और इसमें हमने ज़्यादा चीज़ें नहीं ऐड की है, सिर्फ Milk powder और कोकोनट ऐड किया है ताकि हलवे वाला टेस्ट ना लगे और हलवा जैसा ना लगे, इसीलिए मैंने कोकोनट और Milk powder में डाला है। ये देखिए अब दूसरा भी हम ऐसे ही रेडी कर लेंगे बना के, और बाकी जितने भी हैं सारे हम ऐसे ही बना के रेडी कर लेंगे। डिज़ाइन आप अपनी मर्जी से कोई भी बना सकते हो, या फिर यही बनाना है तो आप यही बना सकते हो, या फिर कोई भी सांचा वगैरह आप यूज़ कर सकते हो पेड़े के लिए, और कोई भी छोटे-छोटे बॉल्स भी बना सकते हो, या जो भी आपको अच्छा लगे बना सकते हो। ये मिठाई जो बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हो, उसको मैं तोड़ के दिखा रहा हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छा टेक्सचर है इसका। इसके अंदर मैंने ड्राई फ्रूट नहीं डाला, आप ड्राई फ्रूट भी इसके अंदर डाल सकते हो। तो गाइस अभी कुछ दिनों से क्या कर रहा हूँ मैं, जो भी आप लोग कमेंट कर रहे हो ना वही रेसिपीज़ मैं सिर्फ बना रहा हूँ। तो जो भी आप में से जो भी रेसिपीज़ आप देखना चाहते हो उसको कमेंट में लिखिए उसका नाम, ताकि मैं वो रेसिपी आपके लिए जल्दी से जल्दी बना सकूँ। तो thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.